नमस्कार दोस्तों मैं आसीज पाठक आप सभी लोगों का परिक्षप्रस परिवार में स्वागत है जैसे अभी आयोग ने नोटिस जारी किया और मैंने आपको बताया भी था कि आयोग ने बोला था कि आप 19 तारिक तक मेंस का फांट भेज सकते हो 20 को हमें कजाम करा लेंगा और मैंने उसी समय बोला था कि आपका ये 20 को एकजाम होना नहीं है आज वो क्लियर कर दिया कि 20 को आपका एक्जाम मेंस नहीं होगा 2019 का PCS का और साथी साथ जो आपका 3 माई को एकजाम होना था आरो और ये आरो 2016 वाला वो भी अस्तवित कर दिया गया है अब ये एक्जाम कब होंगे ये तो इस्तिती पे डिपेंड करती है जो COVID-19 की जो इस्तिती है अगर ये समान हो जाती है जल्दी तो इक्जाम हो जाएंगे आपके जूनून के अप्रॉक्स में अगर समान है नहीं होती जैसे आप देख रहे हैं कि प्रधान मंतरी ने स्टेट के आपके चीफ मनिस्टर के साथ जो मीटिंग किया तो सभी स्टेट के चीफ मनिस्टर ने उनको यही निड़े दिया है कि लॉकडाउन जो है वो बढ़ाया जाए तो लॉकडाउन अगर बढ़ता है तो इस इस्टिती में क्या होगा कि आपके जो भी एक्जाम लगे हुए है चाहिए आपके जो एक्जाम कैंसिल हुए है माई तक और जो आपका जून को एक की जून को जो आपका प्री है 2020 का उसे भी कैंसिल होने की संभावना बढ़ गई है तो यह सब इस्टिती पे डिपेंड करता है अगर यह लॉकडाउन की इस्टिती बढ़ती है माल नहीं जब माई तक जाती है या 30 अप्रेल तक जाती है तो आपके जो भी एक्जाम है वो कैंसिल हो जाएंगे आगे के क्योंकि उनको क्या करना होगा जो पीछे की एक्जाम इन्होंने कैंसिल कराएं वो पहले कराएंगे फिर बाद में आपका जो लेटेस्ट एक्जाम है वो बाद में कराएंगे तो अब यह सब इस्टिती पे डिपेंड करता है पाँच पीडियाफ दिया जा रहा है इसमें कोई भी आपको फीस नहीं देनी है निसुल्ख है पूरा प्रोग्राम पूरा का पूरा आपको पाँच पीडियाफ सब्जेक्ट वाइस दिया जाएगा अलग-अलग सब्जेक्ट के और उस पे रिलेटेड आपके कोश्चन जो ह हमारे एप परिक्षा प्रस एप टे कराया जाता है तो जो भी लोग आरो 2016 और PCS 2020 की प्रिपेशन कर रहे हैं वो हमारी टेलिग्राम ग्रूप से जुड़ जाओ Facebook ग्रूप से जुड़ जाओ वहाँ आपके पूरे information पूरे कोर्स के बारे में दिया गया है और हमारी चैनल को like करो, share करो, subscribe करो बाकी आगे information जैसे कुछ मिलते हैं आप लोग के सामने में खुदा हूंगा, धन्यवाद